नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त आशु, आप देख रहे हैं आपका अपना YouTube channel X Y Z सब कुछ। तो दोस्तों काफ़ी सारे ड्राइवर भाई और काफ़ी जो नया लाइसेंस बनवाना चाहते हैं जो भी, वो सारे भाई ये पूछते हैं कि आशु भाई ये बताइए कि हमें सीएनजी ऑटो या फिर इलेक्ट्रिक ऑटो या फिर थ्री व्हीलर, चाहे वो पैसेंजर का हो या फिर लोडिंग वाला हो, इन सबको चलाने के लिए कौन सा लाइसेंस बनवाना पड़ेगा, कृपया सही सही जानकारी दीजिए। जी हाँ दोस्तों, थ्री व्हीलर चाहे किसी भी प्रकार का हो, चाहे वो इलेक्ट्रिक हो, चाहे वो सीएनजी ऑटो हो या फिर आपका लोडिंग वाला जिस प्रकार का चैंपियन होता है या फिर अन्य प्रकार का कोई भी थ्री व्हीलर लोडिंग वाला हो, इन सब का जो लाइसेंस होता है दोस्तों वो एक ही प्रकार का होता है। लेकिन इसमें एक चीज़ अलग होती है, वो मैं आपको वीडियो के लास्ट में बताऊँ बताऊँगा कि वो चीज़ अलग क्या होती है। तो सबसे पहले दोस्तों मैं आपको बता दूं, जो थ्री व्हीलर का या फिर ऑटो रिक्शा का जो लाइसेंस होता है, वो ऑटो रिक्शा का जो लाइसेंस होता है उस पर लिखा होता है T S R. T S R licence होता है जिससे हम ऑटो रिक्शा जो सवारी वाला होता है वो उससे चला सकते हैं। अब रही बात लोडिंग वाली, उसके लिए थ्री व्हीलर के नाम से ही एक लाइसेंस होता है जिसका नाम होता है थ्री व्हीलर। लेकिन दोस्तों टी एस आर और थ्री व्हीलर दोनों लाइसेंस अब आपको बनवाने की आवश्यकता नहीं है। आवश्यकता क्यों नहीं है दोस्तों, मैं आपको बताता हूँ। अगर दोस्तों आप थ्री व्हीलर या फिर ऑटो रिक्शा ही चलाना चाहते हैं तो आप इसका ही लाइसेंस बनवाएं, टी एस आर और थ्री व्हीलर। अगर आप इन दोनों के अलावा कार, टैक्सी, ओला उबर या फिर अन्य प्रकार की कोई गाड़ी भी चलाना चाहते हैं भविष्य में, क्योंकि दोस्तों भविष्य में आप कोई भी गाड़ी चला सकते हैं, तो हमेशा आदमी वही लाइसेंस बनवाता है जिससे हमारे एक लाइसेंस से काफ़ी सारे काम हो जाएं। ठीक है, तो मैं आज इस वीडियो में बताऊंगा कि आप कौन सा लाइसेंस बनवाएंगे जिससे ऑटो रिक्शा, चाहे वो सीएनजी का हो, इलेक्ट्रिक हो या फिर थ्री व्हीलर हो, लोडिंग का हो, पैसेंजर हो, उससे चला सकते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले आप तो दोस्तों आप सभी भाइयों को पता होगा कि सुप्रीम कोर्ट के एक आदेश के बाद जितने भी ट्रांसपोर्ट के लाइसेंस से रिलेटेड नियम थे उनमें कुछ ना कुछ तब्दीली कर दी गई है। तो इसी प्रकार से लाइसेंस के ऊपर भी एक तब्दीली हुई थी कि अब आप एल एम बी लाइसेंस से जो भी है थ्री व्हीलर चला सकते हो, चाहे पैसेंजर वाला हो या फिर लोडिंग वाला हो, दोनों प्रकार के थ्री व्हीलर आप चला सकते हो एल एम बी लाइसेंस से। ठीक है, तो अब आपको अगर थ्री व्हीलर के अलावा और गाड़ियां भी चलानी है तो आप एल एम बी लाइसेंस बनवा लीजिए, जिससे आप थ्री व्हीलर सवारी वाला चाहे लोडिंग वाला वो भी चला सकते हैं। उसके बावजूद आप कार भी चला सकते हैं, चाहे पर्सनल हो या फिर कमर्शियल हो, जैसे कि ओला उबर की होती है। ठीक है दोस्तों, अब आपको मैंने बता दिया कि एल एम बी लाइसेंस बनवा लीजिए, जिससे कि आप थ्री व्हीलर चला सकते हैं, ऑटो रिक्शा चला सकते हैं, टैक्सी चला सकते हैं, ओला उबर। तो सभी भाइयों को जानकारी मिल गई होगी कि थ्री व्हीलर चलाने के लिए कौन सा लाइसेंस बनाना पड़ता है। अब मैं आपको बता देता हूं कि पैसेंजर गाड़ी चलाने के लिए और लोडिंग वाली गाड़ी चलाने के लिए दोनों में एक चीज़ अलग होती है, वो क्या होती है? हाँ जी दोस्तों, जैसे कि अगर आप ऑटो रिक्शा चलाना चाहते हैं जिस पर सवारी बिठाई जाती है तो उसके लिए आपको एक पीएसबी बैच बनाना पड़ेगा। हाँ जी दोस्तों, उसके लिए आपको एक पीएसबी बैच बनाना पड़ेगा। लोडिंग वाली गाड़ी के लिए आपको पीएसबी बैच की आवश्यकता नहीं है। तो इसमें एक अलग जो चीज़ थी वो यही है कि अगर आप एलएमबी लाइसेंस से ऑटो रिक्शा थ्री व्हीलर चलाते हैं जो सवारी वाला है तो आप एक पीएसबी बैच बनवा लेंगे तो ठीक रहेगा, नहीं तो बाई चांस अगर किसी पुलिस वाले ने आपको पकड़ लिया तो आपका चालान काट देगा। तो दोस्तों ये थी मेरी छोटी सी जानकारी कि सीएनजी और इलेक्ट्रिक और थ्री व्हीलर चलाने के लिए कौन सा लाइसेंस बनाया जाता है। आशा करता हूँ आपको अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी हो तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। दोस्तों मिलते हैं किसी और जानकारी से भरपूर वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।